युवा, पढ़ा लिखा युवा राजनीति में आएगा, ये शुद्ध राजनीति के लिए बहुत अच्छी पहल है। अगर हमारा पढ़ा लिखा युवा विधायक बनेगा, मंत्री बनेगा और अपना राजनीति में रहेगा तो उससे एक बैलेंस बनेगा, बहुत अच्छी चीज़ रहेगी और युवा को आना भी चाहिए।
नमस्कार, मैं श्वेता सिंह स्वागत करती हूं आपका AIPPA में। AIPPA यानी All India Progressive Politics Association एक ऐसा मंच है जहां पे हम बात करते हैं प्रगतिशील राजनीति की, हम बात करते हैं जनता से जुड़े सरोकारों की और बात करते हैं कि कैसे हम अपने समाज में जो है प्रगतिशीलता ला सकें। आज मेरे साथ इस कड़ी में मौजूद है राजेन्द्र चौधरी, जो कि समाजवादी पार्टी से, उत्तराखंड समाजवादी पार्टी से मीडिया प्रभारी हैं। चलिए बात करते हैं उन्हीं से। अगर मैं बात करूँ मौजूदा माहौल की, जो हमारे देश में जो है राजनीतिक माहौल एक बना हुआ है, कहीं ना कहीं कितना किस किस हद तक आप इस माहौल को सही मानते हैं, कितने आप संतुष्ट हैं इससे, और अगर आप संतुष्ट नहीं हैं तो अगर आप बदलाव चाहेंगे राजनीति में वो क्या होगा?
देखिए, आजकल का जो माहौल है बड़ा डरावना माहौल पैदा हो गया है जब से बीजेपी की गवर्नमेंट बनी है। और आप देखिए पूरा यूपी में बीजेपी हमेशा हमेशा से ध्रुवीकरण की राजनीति करती आई है और हम लोग विकास की बात करते हैं। समाजवादी पार्टी हमेशा विकास पे ध्यान देती है, तरक्की पे ध्यान देती है, लेकिन उन लोगों का ये है कि दोनों जो सांप्रदायिक जो चीज़ें हैं वो लेके आए और ध्रुवीकरण करे, उस वो ध्रुवीकरण ज़्यादा दिन नहीं चलता। और अब की बार जो है आप देखेंगे, कल भी चुनाव हुआ है यूपी में, तो एक तरफ लहर है समाजवादी पार्टी की, इसी वजह से, क्योंकि ये हर बार ये चीज़ें नहीं चलती। आप ध्रुवीकरण एक बार कर सकते हैं, हिंदू मुस्लिम एक बार कर सकते हैं, ये हमेशा से विकास के ऊपर ही आपको बोलना पड़ेगा, विकास के ऊपर ही आपको बात करनी पड़ेगी। रही उत्तराखंड के परिप्रेक्ष्य में बात, यहाँ पे आपको पलायन है, विकास नहीं है, तो इन मुद्दों पर आपको चलना होगा।
अगर आपकी पार्टी आती है, कहीं ना कहीं अगर मैं बात करूं, आपने भी बात की कि बहुत ज़्यादा जो है पलायन की समस्या भी लगातार बनी हुई है, तो किस तरह से समाजवादी पार्टी जो है काम करेगी आने वाले समय में इस क्षेत्र में?
देखिए, अगर हमारी पार्टी समाजवादी पार्टी उत्तराखंड में आती है या हम सरकार में भागीदार होते हैं तो सबसे पहले हम एक मिनी सिडकुल, हर ज़िले में मिनी सिडकुल की स्थापना होगी, जो हमारे अध्यक्ष जी ने भी बोला है, मिनी सिडकुल होगा जिससे लोगों को रोजगार मिलेगा, युवाओं को रोजगार मिलेगा, उनके लिए रोजगार के अवसर प्राप्त होंगे, जिससे उनको गांव में रोजगार मिलेगा तो उनको पलायन करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो ये सबसे फोकस युवाओं पर होगा, रोजगार पर होगा, जिससे उत्तराखंड से पलायन ना हो। ये सबसे बड़ी बात हमारी पार्टी में होगी। युवाओं को रोजगार देने की बात होगी, काम की बात होगी। आजकल देखिए सब लोग बेरोजगार, काम धंधा नहीं है, हर आदमी परेशान है। इस टाइम माहौल ऐसा बना हुआ है, आपको कोई भी कारण ले लीजिए, कोई कोरोना के कह लीजिए, हर आदमी चाहे व्यापारी हो चाहे युवा हो, हर आदमी परेशान है इस टाइम पे। तो उत्तराखंड की जनता भी और यूपी की जनता भी इस बार जो है बदलाव चाहती है और उम्मीद है कि हमारी पार्टी जीत कर आएगी या यहाँ उत्तराखंड में भागीदार होगी।
अगर मैं बात करूं युवाओं की, कहीं ना कहीं युवाओं का जो राजनीति में आना है वो कहीं से भी नया नहीं है। हमेशा जो युवा है राजनीति में उन्होंने कदम रखे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं अब राजनीति में ये भी बात सामने आई है कि पढ़ा लिखा होना आपको ज़रूरी है या एक पढ़ाई की जो सीमा है वो तय की जानी है, वो ज़रूरी है। तो आप इसे कितना सही मानते हैं और अगर आने वाले समय में युवा जो है राजनीति में कदम रखते हैं तो किस तरह से राजनीति में बदलाव हो सकता है?
देखिए, युवा, पढ़ा लिखा युवा राजनीति में आएगा, ये शुद्ध राजनीति के लिए बहुत अच्छी पहल है। अगर हमारा पढ़ा लिखा युवा विधायक बनेगा, मंत्री बनेगा और अपना राजनीति में रहेगा तो उससे एक बैलेंस बनेगा, बहुत अच्छी चीज़ रहेगी। और युवा को आना भी चाहिए, क्योंकि युवा आएगा तभी जो है, अब ये देखिए कई लोग क्रिमिनल होते हैं, कई लोग राजनीति में आ जाते हैं, क्रिमिनल होते हैं, और या उसके बाद में क्या बोलते हैं पढ़े लिखे नहीं होते, तो वो शासन प्रशासन पर उनका दबाव नहीं रहता और वो काम नहीं करा पाते। तो अच्छा है कि युवा लोग आए, ज़्यादा से ज़्यादा युवा राजनीति में आए और ज़्यादा से ज़्यादा भागीदारी होगी तो राजनीति के लिए और इसके लिए बहुत बड़ा अच्छा रहेगा।
एक आखिरी सवाल आपसे ये होगा, जैसे कि पूरी कंट्री में जो है प्रगतिशील राजनीति की हम बात करते हैं, हम बात करते हैं बदलाव की, और AIPPA जो ये मुहिम चला रही है, आपके अगर कोई सुझाव होंगे हमारे लिए वो क्या होंगे?
आपका बहुत अच्छा ये वो है सुझाव, तो मेरा यही रहेगा कि जैसे अपने युवा आए, बदलाव हो, जो पुरानी चीज़ें हैं, कई कई चीज़ें ऐसी होती है वो ख़त्म होती जा रही है, उन चीज़ों पे नहीं जाना चाहिए। प्रोग्रेसिव जो है होना चाहिए आदमी को, चाहे वो राजनीति हो, समाज में हो, हर चीज़ नई चीज़ आएगी, नई चीज़ आएगी, उससे नया सवेरा होगा, नई चीज़ें होगी, उससे जो है समाज में भी और politics में भी एक अच्छा सुनहरा अवसर होगा।
जी। तो कहीं ना कहीं ये साफ़ है कि बदलाव होना जो है प्रकृति का नियम है। जब तक प्रकृति में जो है बदलाव होता रहेगा वहीं कहीं ना कहीं नई ताज़गी जो है हमारे समाज को मिलती रहेगी, चाहे वो युवाओं के लिए हो, चाहे महिलाओं के लिए हो, चाहे वो रोज़गार के लिए हो, चाहे वो राजनीति के लिए हो, कहीं ना कहीं बदलाव होना बेहद ज़रूरी है। और बात रही AIPPA की जो मुहिम है progressive politics की, वो आने वाले समय में बहुत तेज़ी के साथ जो है हमारे समाज में पैर पसार रही है और लोग ये चाहते हैं कि progressive politics जो है वो होनी चाहिए। अगर आपको हमारी जो मुहिम है वो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। बने रहिए हमारे साथ यानी AIPPA के साथ। धन्यवाद।